हेलो गुड मॉर्निंग, नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आंचल जा चुकी है स्कूल और अयांश कर रहा है नाश्ता, ये खा रहा है।
कर लिया,
क्या खा रहा है बाबू?
खा लिया।
ओ खा लिया। और फ्रेंड्स वैसे तो हम जगे थे साढ़े चार में, लेकिन उस वक्त आप सभी से बात नहीं की है और अभी बजा है साढ़े छः, क्योंकि सुबह सुबह जगने के बाद ना अगर मतलब बात करिए उस समय आवाज़ अजीब सा निकलता है ना, बड़ा अजीब सा निकलता है, इसलिए मैं बात नहीं की। और तुरंत जगने के बाद ना आवाज़ थोड़ा सा क्लियर नहीं आता है। और अब ये खाना खा चुका है, ये भी रेडी हो गया है, इसके लिए अब दूध बना देते हैं, पावर वीटा दे करके वो पीता है। और बस इसका भी गाड़ी आ जाएगा, ये भी चला जाएगा स्कूल और फिर पढ़ाई करेगा बाबू। आज खाया ही ना अच्छा से?
हाँ,
हाँ खाया ना अच्छा से? बस एक रोटी खा।
स्कूल में आज है ना डांस पीरियड है।
क्या है स्कूल में?
आज डांस पीरियड है।
तो डांस आता है तुमको?
नहीं, मैम सिखाती है।
नहीं आता है, सिखाती है कि
फिर फ्राइडे को हम लोग का खिलाती है मैम।
हाँ,
फिर लाइब्रेरी में हम लोग को स्टोरी बुक देती है।
वाह,
और फिर मैम हम लोग को है ना वो फ्राइडे को म्यूजिक भी सुनाएगी,
हम्म वाह, इतना सारा चीज़ होता है इसके स्कूल में। बोला म्यूजिक भी होगा, डांस भी होता है और पढ़ाई भी होता है।
ड्रिल भी।
तो फ्रेंड्स चलिए अब इसका मतलब खा लिया है और रेडी हो गया है, ड्रेस व्रेस पहन लिया है। अब जाते हैं, इसका लंच पैक कर दिए हैं, बस बाल में कंघी करेंगे, क्रीम पाउडर करेंगे, फिर ये भी रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। और उसके बाद मैं फिर लग जाऊंगी अपने कामों में, क्योंकि इसके पापा का भी है ना ड्यूटी, फिर मैं खाना वाना चढ़ाऊंगी।
फिर उसके बाद हम दूध रेडी कर।
तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे अयांश बोल रहा था मम्मा मेरा तो नाश्ता हो गया, अब दूध रेडी कर दो। तो दूध हमने निकाल के रख दिया था फ्रिज से सवेरे फ्रेंड्स, जिस समय जगे थे। तो अभी वो हल्का नॉर्मल हो चुका है और उसको मैं ले लूँगी दूसरे बर्तन में, जितना उसको हमको देना है और उतना बस गर्म कर लूँगी पीने लायक। कभी कभार क्या होता है ना फ्रेंड्स कि दूध जल्दी गर्म नहीं होता है और अचानक से इतना गर्म हो जाता है कि फिर से उसको ठंडा करना पड़ता है गिलास में डाल के। तो ये सब होता है ना, तो बड़ा टेंशन हो जाता है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए गए हैं आंचल के पापा उसको छोड़ने के लिए स्कूल, और कुछ ही देर में ये आ जाते हैं इसी बीच में, और मुझे पता भी नहीं चलता है। मैं अपने कामों में इतना व्यस्त रहती हूँ ना सवेरे कि बस मेरा तो नज़र नहीं पड़ा, पर कैमरा सब चीज़ कैद कर लेता है फ्रेंड्स। तो मेरे हस्बैंड की पोल खोल दी आज <laughs> यही बोल रही थी। और ये देखिए यहाँ पे अब मैं चढ़ा रही हूँ दूध, तो उसके लिए लिया है हमने एक एक कप से थोड़ा कम दूध और थोड़ा पानी, थोड़ा चीनी, थोड़ा चाय पत्ती। अरे वाह, ये तो शायरी बन गया।
मतलब मैं जिस तरीके से बनाती हूँ ना फ्रेंड्स वो मैं बता रही थी। इनको ना थोड़ा कड़वा चाय ज़्यादा पसंद है, तो उसमें ज़्यादा दूध नहीं डालती हूँ, थोड़ा कम डालती हूँ, मतलब लगभग लगभग बराबर ही रहता है दूध और पानी, थोड़ा कम रहता है पानी। इनको कड़वा वाला चाय पसंद है और उसको अच्छे से उबाल के फिर ये। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए अब बच्चे तो जा चुके हैं स्कूल दोनों, और अब मैं यहाँ पे लग गई हूँ कामों में। सारा बर्तन जितना है किचन में फैला हुआ था सारा मैं समेट लूँगी। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे दूध था ना, उसे छाली निकालना था हमें, तो छाली निकाल के रख दूँगी। और चाय इनका चढ़ा हुआ है, सब काम करके फिर मैं खाना चढ़ाऊँगी इनके लिए। तो फ्रेंड्स अब मैं दे देती हूँ यहाँ पे फूलों में पानी, क्योंकि सवेरे सवेरे ना यहाँ पे धूप काफ़ी तेज़ आता है फ्रेंड्स, और इसमें अगर पानी ना दो ना तो ये मुरझा सा जाता है। तो मैं इसमें अच्छे से पानी डाल दूँगी डब्बे में भी, और इसको नहला दूँगी, ऊपर से पूरा छींट दूँगी ताकि अच्छा लगे धूप में। गर्मी के कारण हर हर चीज़ ख़राब हो जाता है ना फ्रेंड्स, तो पानी ज़रूरी है सबके लिए, पेड़ पौधे आदमी जो भी हैं पशु पक्षी सभी के लिए पानी बहुत ज़रूरी है। गर्मी इतनी तेज़ पड़ रही है कि कुछ कहने का मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि। और धान सबका खेती जो है पानी की वजह से इतना ख़राब हो रहा है, बेकार हो रहा है। सारा जितना भी धान लगने वाला था सारा जल गया है सभी का फ्रेंड्स। तो पानी अभी बहुत ज़रूरी है, गर्मी इतनी तेज़ पड़ रही है कि मैं बता नहीं सकती हूँ। और घरों का जब मैं काम स्टार्ट करना उधर का शुरू कर देती हूँ खाना पीने का, तो इधर का फिर मैं भूल जाती हूँ फ्रेंड्स पानी वगैरह देने के लिए। तो मैं सवेरे दे देती हूँ पानी इसमें, और उसके बाद मैं करूँगी पीछे का काम। पीछे छत पे जाके बर्तन वगैरह है वो वो सब धोऊंगी और खाना बनाऊंगी मैं इनके लिए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब मैं बना रही हूँ खाना और कुकर में मेरा चावल चढ़ा हुआ है और ये कुछ देर में हो जाएगा अब। और मैं कचरी बना रही हूँ फ्रेंड्स, उसके लिए हमने कल शाम को ही चने को दे दिया था पानी में फूलने के लिए अच्छी तरीके से। अच्छे से फूलता है ना फ्रेंड्स, तो उसका कचरी बड़ा हल्का बनता है। तो फूल चुका था और सुबह उसको अच्छे से धो के मिक्सी पॉट में हमने उसको पीस लिया है और उसको निकाल के बस प्याज दे करके मैं बना रही हूँ फ्रेंड्स। इसमें प्याज, नमक और हल्दी और कुछ भी नहीं देती हूँ, वही अजवाइन, मंगरेला और मसाला वगैरह कुछ भी नहीं डालती हूँ, लहसुन मसाला नहीं डालती हूँ मैं, बस नमक और हल्दी, अजवाइन, मंगरेला। और बहुत ही अच्छा लगता है इसका टेस्ट, क्रंची क्रंची बना है फ्रेंड्स। और आज मैं इनके लिए दाल नहीं बनाऊंगी क्योंकि इनको दाल हो जाता है वैसे ज़रूरी, लेकिन कचरी मिल जाए तो फिर दाल भी नहीं खोजते हैं ये जल्दी। लेकिन मैं दाल बनाती थी अक्सर, कभी ऐसा नहीं की थी, लेकिन आज मैं कर रही हूँ चावल और सब्जी ग्रेवी वाली थी इसलिए बोले छोड़ दो दाल मत बनाओ, तो ग्रेवी वाली सब्जी, आलू का कचरी और चावल खाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने हस्बैंड जी के लिए खाना निकाल दिया है और वो खा रहे हैं खाना। उनका पूजा हो गया था, वो पूजा कर लिए थे पहले ही। और अब मैं पानी भर के रख देती हूँ इनके लिए, बोतल में ले जाएंगे स्कूल। और इसमें मैं नॉर्मल और ठंडा मिक्स करके दे देती हूँ फ्रेंड्स पानी, क्योंकि गर्मी इतनी तेज़ है ना, वहाँ स्कूल में बहुत ज़्यादा गर्मी लगता है और उस समय लगता है कुछ ठंडा पिए, तो मिक्स करके दे देती हूँ मैं। और उसके बाद मैं करूँगी पूजा। और फ्रेंड्स इसी बीच में आ गया था दूध भी, तो दूध हमने उठा के रख लिया है अंदर और हमने चढ़ा दिया है उसको चूल्हे पे। पर मैं गेट के पास रख देती हूँ बर्तन टेबल पे और दूध वाले आते हैं तो दे देते हैं उसमें, तो मैं उसको चढ़ा दी हूँ चूल्हे पे। और इधर मैं कर लेती हूँ पूजा फ्रेंड्स।
और फ्रेंड्स यहाँ पे इनका खाना हो गया है, हमने पूजा भी कर लिया। तो मैं यहाँ पे इनका चप्पल साफ़ कर रही थी, मैं भूल गई थी सवेरे करने के लिए। मैं सवेरे बच्चों का चप्पल जूता साफ़ करती हूँ ना स्कूल जाने के लिए, तो इनका भी करके रख देती हूँ, पर आज मैं भूल गई थी। तो मैं गई अभी साफ़ करने के लिए और इनको मैंने थैला दे दिया है पानी वाला फ्रेंड्स। और आज ना मेरा उतना तबीयत ठीक नहीं लग रहा है, पता नहीं क्यों इधर से इतना गर्मी पड़ रहा है ना, और एसिडिटी टाइप से लगता है, पूरा जलन होता है शरीर में, घबराहट होता है, बहुत परेशानी हो रहा है फ्रेंड्स। और थोड़ा खाना उल्टा सीधा हो जाता हो जाता है ना, तो एक बार हो जाने के बाद वो धीरे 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 करके ही ठीक होता है, जल्दी नहीं होता है, बहुत परेशानी होता है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैं दाल को दे रही हूँ सूखने के लिए धूप में। और कल क्या हुआ था ना कि धूप में दिए थे, अचानक से बारिश आ गया, जबकि बारिश इधर हो नहीं रहा है, तेज़ धूप था, अचानक से पाँच मिनट बारिश आ गया तेज़, उसमें भींग चुका था। तो सवेरे दे दिए थे हम इसको सूखने के लिए, वही उसको फटक।
तो फ्रेंड्स सभी चले गए अपना अपना ड्यूटी, बच्चे लोग स्कूल, ये भी ऑफिस चले गए। और अब मैं अकेली अकेली घर में काम करती रहूँगी धीरे धीरे करके। जितना भी सुबह का सारा काम हो गया है, झाड़ू पोछा बर्तन वगैरह खाना पीना तो नाश्ता सब चीज़ हो गया है, बस कपड़े बाकी रह गया है, कपड़े को धोऊंगी मैं, मशीन में डालूंगी धोने के लिए। और इनके जाने के बाद बस नाश्ता की हूँ मैं, रोटी सब्जी। और सर्दी जुकाम था ना तो मैं ये खाती हूँ, इसलिए एलोपैथ दवाई नहीं लेती हूँ। हल्का फुल्का होता है ना, ज़्यादा मतलब जुकाम होता है तो मैं लेती हूँ एलोपैथ दवाई, और हल्का रहता है ना तो बस ये खाती हूँ मैं पतंजलि का तुलसी टेबलेट, और ये है गिलोय। बस सुबह नाश्ता करने के बाद एक एक टेबलेट ले लेती हूँ फ्रेंड्स, तो इससे काफ़ी अच्छा राहत मिलता है। और फ्रेंड्स बस वही है आज का वीडियो मैं यहीं पे दी एंड करूँगी। सर में ना मैं ऊपर बाल बांधती हूँ ना, नीचे रहता है तो यहाँ पूरा गर्मी लगता है, यहाँ पे बाल रखते रखते ना यहाँ पे इतना ज़्यादा हो गया था मुहासा, बहुत ज़्यादा हो गया था, इतना जलन होता है। और ऊपर रखती हूँ ना, जैसे जूड़ा बना लेती हूँ तो यहाँ पे ना पता नहीं टेंशन टाइप से लगता है, पूरा लगता है खींचा खींचा जैसा लगता है, बाल के खिंचाव हो रहा है, बहुत अजीब सा लगता है। तो मैं ज़्यादा देर तक जूड़ा भी नहीं बना के रख पाती हूँ फ्रेंड्स, इसलिए मैं ज़्यादा बाल खुला रखती हूँ, इसलिए क्योंकि पूरा ना जूड़ा रखती हूँ ऊपर तो टेंशन टेंशन टाइप से लगता है, लगता है बाल पूरा सिर खिंचा रहा है इस तरह से।
तो वही है। और अब मैं इसको दवाई खा लेती हूँ फ्रेंड्स, और उसके बाद जाऊँगी मैं मशीन में दूंगी कपड़ा। तो वीडियो का मैं यहीं पे दी एंड करूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा ना फिर वीडियो। और तो आप सबको अगर हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स लाइक कमेंट जरूर करिएगा, जो चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और फिर मिलेंगे आगे के आने वाले ब्लॉग में, और तब तक के लिए बस मैं वही कहूँगी, हर रोज़ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। पता है फ्रेंड्स हम बार बार क्यों बोलते हैं आप सभी के साथ ये बातें कि खुश रहिए और हंसते रहिए, इसमें काफ़ी मतलब क्या बताऊं और लगता है किस तरह बताऊं। खुश रहिए मैं इसलिए बोलती हूँ, खैर छोड़िए आज जाने दीजिए, मैं बताऊंगी, बहुत लंबा कहानी है, मैं बताऊंगी। तो फ्रेंड्स आप सब खुश रहिए, फिर मिलते हैं आगे के आने वाले ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।